Welcome back to my channel ST mobile banking. दोस्तों आज की इस वीडियो में यह दिखाने वाला हूं कि Birth Certificate को आप खुद से ऑनलाइन अप्लाई कैसे करेंगे। दोस्तों Birth Certificate एक जेन्युइन डॉक्यूमेंट होता है, क्योंकि इसी के बेस पे स्कूल या कॉलेज में एडमिशन लेना हो या फिर कोई भी सरकारी आईडी प्रूफ बनानी हो या फिर कोई भी सरकारी योजना का लाभ लेना हो, तब इसके लिए Birth Certificate की काफ़ी ज़रूरत पड़ जाती है। दोस्तों जब बच्चा हॉस्पिटल में पैदा होता है तब तो Birth Certificate को बनवाना काफ़ी आसान हो जाता है। इनफैक्ट हॉस्पिटल वाले ही खुद Birth Certificate को बनाकर ही देते हैं। दोस्तों अगर बच्चा कहीं और पैदा हो जाता है, जैसे किसी रिश्तेदार के यहाँ या किसी घर में, तब तो Birth Certificate को आप खुद से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों मैं जिस भी वेबसाइट से दिखाने वाला हूँ वो एक जेन्युइन वेबसाइट है। जो वेबसाइट है वो एक सेंट्रल गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, जो कि मैंने इस वीडियो में दिखाया गया है कि किस तरह से आपको अप्लाई करनी होती है। दोस्तों जब बच्चा पैदा होता है किसी घर या किसी रिश्तेदार में, तब तो उसको 21 दिन के अंदर अंदर उसको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होता है। दोस्तों किसी कारण की वजह से अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाते हैं 21 दिन के अंदर अंदर, चाहे आपकी एज 1 साल हो, 5 साल हो, 10 साल हो या 15 साल हो, तब भी आप आसानी से आप खुद से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। दोस्तों बस एक बात का हमेशा याद रखना है, जब आपकी एज 1 साल से ज़्यादा हो जाती है तब आपको एक एफिडेविट बना के देनी होती है। उसमें बताना होता है कि आपने किस कारण की वजह से लेट किया था और इतना लेट क्यों हुआ है। इसमें कोई इशू नहीं आने वाली है, आपको Birth Certificate बिल्कुल आराम से आसानी से बन जाता है। जैसे मैंने इस वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस दिखाया गया है, तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे भाई मेरे दोस्त चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, जिससे कि पीएफ, साइबर कैफे, रिटेलर, सरकारी फॉर्म, गवर्नमेंट स्कीम या स्कॉलरशिप जैसी अपडेट इसी चैनल के माध्यम से आती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
किसी भी स्टेट का बर्थ अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले बर्थ एंड डेथ रजिस्ट्रेशन की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जानी है। दोस्तों इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन नीचे मिल जाएगा, उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका पेज इस तरह से ओपन हो जाता है। दोस्तों सबसे पहले आपको एक अकाउंट क्रिएट करना होता है। अकाउंट क्रिएट करने के लिए आपको सिंपली आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है जनरल पब्लिक साइन अप, आपको सिंपली से प्रेस कर देना है। इस तरह से आपका साइन अप का पेज ओपन हो जाता है। पहला आता है यूजर नेम। दोस्तों आपको अपना नाम या बच्चे का नाम का यूजर नेम बना सकते हैं। इसके बाद आपको अपने ईमेल आईडी को यहाँ फिल कर देना है। ईमेल आईडी बिल्कुल सही होनी चाहिए। आपके बाद में ईमेल आईडी पे एक लिंक जाएगी, उस लिंक पे आपको आईडी को एक्टिवेट करना होता है। उसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर को यहाँ फिल कर देना है। उसके बाद आपको ब-, बच्चे का जन्म तिथि आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। बच्चे का जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको स्टेट चूज़ करनी है। आप जिस भी स्टेट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस स्टेट को यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं उत्तर प्रदेश के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ, मैंने उत्तर प्रदेश के लिए भी क्लिक कर दिया। इसके बाद आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट पड़ता है उस डिस्ट्रिक्ट को इसमें सेलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट आता है, जैसे बहुत तालुक आते हैं, उस उसमें कोई भी एक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपका जो गाँव, कस्बा, शहर आपको जो भी आता है, इनमें से आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपका जो भी नगर निगम आता है, जो भी यूनिट आती है, उसको आपको इनमें से सेलेक्ट सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको जो भी कैप्चर कोड आपको दिखाई दे रहा है, इस कैप्चर कोड को सेम टू सेम आपको यहाँ फिल कर देना है। सिंपली आपको रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद अब आपको thank you का मैसेज आपको देखने को मिल जाता है। अब आपके ईमेल आईडी पे एक लिंक चली गई है और साथ साथ में आपको यूज़र आईडी भी आपको उसी ईमेल आईडी पे देखने को मिल जाएगा। तब आपको ईमेल आईडी को ओपन कर लेना है। आप अपने ईमेल आईडी को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे यूज़र आईडी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, आपको अपना पासवर्ड बनाना होगा। पासवर्ड बनाने के लिए आपको सिंपली क्लिक here पे क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद अब आपका पेज इस तरह से ओपन हो जाता है। दोस्तों, यूज़र आईडी आपने कॉपी किया होगा, यहाँ पे आप यूज़र आईडी को यहाँ पे कॉपी कर सकते हैं। इसके बाद आपको ना जो भी पासवर्ड बनाना चाहते हैं उस पासवर्ड को यहाँ पे फिल कर देना है। कम से कम पासवर्ड आपको एट डिजिट का होना चाहिए। आपको पासवर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ठीक, आपको इस तरह से आपको पासवर्ड बनाना होगा। उस पासवर्ड को आपको यहाँ पे कंफर्म कर देना है। उसके बाद आपको एक कैप्चर कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चर कोड को सेम टू सेम आपको यहाँ फिल कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब आपका पासवर्ड अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है। अब आपको क्या करना है, आपको यूज़र आईडी यानी आपको जो ईमेल आईडी में मिला है उस यूज़र आईडी को यहाँ फिल कर देना है। इसके बाद आपने जो पासवर्ड बनाया होगा उस पासवर्ड को यहाँ फिल कर देना है। इसके बाद आपको जो कैप्चर कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चर कोड को सेम टू सेम आपको यहाँ फिल कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली लॉगिन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका पेज इस तरह से ओपन हो जाता है। सिंपली आपको यहाँ बर्थ का ऑप्शन आ रहा है, इसके नीचे ऐड बर्थ रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका एक रजिस्ट्रेशन वाला पेज स्टार्ट हो जाता है। सबसे पहले आता है लैंग्वेज, आपको ऑटोमेटिक आपको इंग्लिश आपको देखने को मिलेगा। आपको सेकेंडरी लैंग्वेज में आपको हिंदी सेलेक्ट कर लेना है। इससे क्या होगा, आपको इंग्लिश और हिंदी आपको दोनों लैंग्वेज में आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों पहले आता है फॉर्म नंबर, ये रैंडमली फॉर्म नंबर है, आप इसे कुछ भी डाल के फिल कर सकते हैं, अदरवाइज इसको एज it is छोड़ सकते हैं। अब आता है रिपोर्टिंग डेट। दोस्तों आप जिस भी डेट को अप्लाई करेंगे ये डेट ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा, आपको इन्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे। अब आता है इन्फॉर्मेशन ऑफ the child यानी बच्चे की डिटेल्स। पहले आता है डेट ऑफ बर्थ। दोस्तों बच्चा जिस डेट को पैदा हुआ है उस डेट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। बच्चा क्या है, मेल है या फीमेल है, उसको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद अगर बच्चे का नामकरण हो चुका है तो बच्चे का फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम को फिल कर देना है। अगर बच्चे का आधार नंबर है तो उस आधार नंबर को यहाँ फिल कर देना है। अगर आधार नंबर नहीं है तो इसको आप एज it is छोड़ सकते हो। दोस्तों कई केसेस में ये होता है कि बच्चे का नामकरण नहीं होता है। अगर आपने बच्चे का नाम नहीं रखा है तो क्या करना, आपको ये वाला कॉलम भी छोड़ सकते हो। बट मैं आपको यह सजेस्ट करूँगा कि बच्चे का नामकरण हो चुका है, अगर है तो बिल्कुल आप नाम को फिल कीजिए, अगर नहीं है तो आप बच्चे का नाम जरूर फिल कीजिए, क्योंकि Birth Certificate में आपके बच्चे का नाम जरूर आएगा। अब थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। अब आता है प्लेस ऑफ बर्थ यानी बच्चे की पैदाइश, बच्चा कहाँ पर पैदा हुआ है, तो घर पर हुआ तो घर पर सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों बच्चा जहाँ भी पैदा हुआ वहाँ का पूरा एड्रेस आपको अच्छे से फिल कर देना है। जैसे यहाँ पे हाउस नंबर, उसके बाद स्टेट नेम, उसके बाद जो पोस्ट ऑफिस पड़ता है, उसके बाद जो स्टेट और डिस्ट्रिक्ट ऑटोमेटिक आपका सेलेक्ट रहेगा। आपको यहाँ पे केवल आपको एरिया का पिन कोड डाल देना है। पूरा फिल कर देने के बाद आपको थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है।
अब आता है फादर इन्फॉर्मेशन, यानी बच्चे के पिता की डिटेल्स। बच्चे के पिता का first name, middle name, last name, बच्चे के पिता का आधार नंबर, उसकी ईमेल आईडी और बच्चे के पिता का मोबाइल नंबर। दोस्तों ये सारे को फिल कर देना है। याद रहे ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर ये दोनों कंपलसरी है, इसको फिल करना बहुत ज़रूरी है। अब आता है मदर इन्फॉर्मेशन, यानी बच्चे के माता का डिटेल्स। बच्चे के माता का फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम, बच्चे के माता का आधार नंबर, ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर। दोस्तों इसमें ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर कंपलसरी नहीं है, अगर आपके पास है तो आप इसे भर सकते हैं, अदरवाइज इसको एज it छोड़ सकते हैं। बाई का डिटेल्स आपको पूरा फिल कर देना है। पूरा को फिल करने के बाद आपको थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। अब आता है बच्चे के जन्म के समय माता पिता का एड्रेस। दोस्तों अभी आपने सबसे ऊपर बच्चे का पूरा एड्रेस को फिल किया था, वही सेम टू सेम आपको पूरा एड्रेस को यहाँ पर भी फिल कर देना है। पूरा एड्रेस को फिल करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। अब आता है परमानेंट एड्रेस ऑफ पेरेंट। दोस्तों माता पिता का परमानेंट एड्रेस क्या है? आप अगर मान के चलिए आप यूपी में रहते हैं, बेसिकली बिलोंग करते हैं बिहार से, तो आपको बिहार वाला पूरा एड्रेस को यहाँ पूरा फिल कर देना है। दोस्तों अगर आपका यूपी का ही एड्रेस है, आप यूपी में ही रहते हैं, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टिक लगा देना है। इसका क्या होगा, जो भी आपने ऊपर के एड्रेस को फिल किया हुआ है सेम टू सेम आपको यही वाला एड्रेस पूरा आ जाएगा। पूरा एड्रेस को फिल करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। दोस्तों ये जो भी फॉर्म को भर रहा है, साइबर कैफे भर रहा है या कोई अदर फॉर्म भर रहा है, तो यहाँ पे आपका नाम पूरा डिटेल्स उसको फिल कर देना है। अगर ये फादर ही फादर ही डिटेल्स को फिल कर रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर टिक लगा देना है। पूरा फॉर्म को फिल करने के बाद आपको सिंपली सेव पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका नेक्स्ट पेज इस तरह से ओपन हो जाता है। पहले आता है टाउन और village of residence of the mother, यानी माता के रहने का निवास। सबसे पहले आता है डिस्ट्रिक्ट, आपको डिस्ट्रिक्ट को इनमें सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आता है सब डिस्ट्रिक्ट, इनमें से आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आप जहाँ भी रहते हैं वहाँ पर शहरी इलाका या गांव का इलाका है। अगर शहर का इलाका आपको टाउन पे क्लिक करना है, अगर ग्रामीण इलाके से बिलोंग करते हैं तो आपको विलेज पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आता है नेम ऑफ विलेज, यानी आपका गांव, कस्बा, शहर, आपका जो भी शहर पड़ता है या गांव का नाम होता है, आपको इनमें सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आता है फादर एंड मदर इन्फॉर्मेशन, यानी फादर की और मदर की डिटेल्स। जैसे पहले आता है रिलीजन, आपका कास्ट क्या है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, आपका जो भी कास्ट है आपको इनमें सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आता है फादर की एजुकेशन क्या है, फादर कितने पढ़े लिखे हैं, जितने भी पढ़े लिखे हैं आपको इनमें से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे दसवीं, बारहवीं या बहुत कम लिखे पढ़े लिखे हैं, आपको इनमें सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आता है मदर की एजुकेशन क्या है, मदर कितनी पढ़ी लिखी है, मदर की जो भी एजुकेशन है आपको इनमें सेलेक्ट कर लेना है। अगर मदर बिल्कुल भी पढ़ी लिखी नहीं है तो आपको सबसे ऊपर वाला आपको ऑप्शन आ रहा है अशिक्षित, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आता है फादर की ऑक्यूपेशन क्या है, फादर क्या काम करते हैं, कलर का या हाउस वाइफ का या किसी नॉट नॉट या कुछ पता ही नहीं है, या किसी भी तरह का प्लांट या मशीन के किसी फैक्ट्री में काम करते हैं, तो आपको इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर लेना है।
इसके बाद आता है मदर की ऑक्यूपेशन क्या है, मदर क्या काम करती है। अगर मदर कोई काम करती है तब आपको इनमें सेलेक्ट कर लेना है, अदरवाइज अगर मदर हाउस वाइफ है तो आपको हाउस वाइफ पे रहने देना है। इतना फॉर्म को पूरा फिल करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। अब आता है अदर इन्फॉर्मेशन, यानी माँ के शादी के समय क्या एज थी, माँ के बच्चा जब पैदा हुआ था उस समय माँ की क्या उम्र थी, माँ के टोटल बच्चे कितने हैं, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है। उसके बाद आता है अटेंशन ऑफ डिलीवरी, आपको इनमें टाइप कर देना है कि बच्चा किस देख रेख में पैदा हुआ है, या किसी परंपरा में, या किसी रिश्तेदार में, या किसी डॉक्टर या नर्स के द्वारा पैदा हुआ है, आपको इनमें सेलेक्ट कर लेना है। जैसे रिलेटिव रिश्तेदार के यहाँ कोई पैदा हुआ है तो मैंने इसे भी क्लिक कर दिया है। इसके बाद आपको डिलीवरी मेथड पे चूज़ कर लेना है, मैं नॉर्मल है नॉर्मल पे क्लिक कर दिया है। उसके उस समय आपका बच्चे का जो वजन, वजन था जब पैदा हुआ था उस समय उसका वेट कितना था, आपको वेट यहाँ पे टाइप कर देना है। बच्चा कितना महीने में गर्भ धारण किया था, यानी बच्चा कितने महीने में पैदा हुआ था, आपको इस समय यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। अब आता है अपलोड रिपोर्टिंग फॉर्म। दोस्तों आपके पास किसी भी तरह की कोई भी प्रूफ होती है तब आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। जैसे किसी भी हॉस्पिटल की रसीद होती है, रसीद को आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। अदरवाइज किसी विधायक के द्वारा लेटर हेड पे आपका नाम पूरा डिटेल्स अगर फिल है तो उसको मोहर लगी हुई है तब आप इसको अपलोड कर सकते हैं। अदरवाइज आप खुद की भी आईडी प्रूफ लगा सकते हैं। इसके अलावा आप दूसरा प्रूफ भी आपको बता देता हूँ। दोस्तों एक ऑफलाइन प्रूफ है जो कि एक Birth Certificate है। इसमें क्या होता है, एक फॉर्म नंबर वन है, आपको कुछ नहीं करना होता है। आपने जो ऑनलाइन फॉर्म को पूरा फिल किया था अभी पहले पहले, आपको वही सेम टू सेम सारा डिटेल्स को पूरा फिल कर देना है। पूरा डिटेल्स को फिल करने के बाद आपको अपना सिग्नेचर कर देना है। अगर सिग्नेचर नहीं करते तो आप यहाँ पे अंगूठा भी लगा सकते हैं। दोस्तों प्रिंट आउट निकालने के बाद इसको पूरा अच्छे से डिटेल्स को फिल करने के बाद यहाँ पे अंगूठा लगाने के बाद आपको क्या करना है, इसको स्कैन करके आपको क्या करना है, इसके बाद स्कैन करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद इसके बाद आता है रिमार्क टिप्पणी। अगर आपके मन में कुछ सवाल है तो आप यहाँ पे कुछ टिप्पणी लिख सकते हैं, अदरवाइज इसको एज it is छोड़ सकते हैं। फॉर्म को पूरा फिल करने के बाद आपको सिंपली सेव पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका पेज इस तरह से ओपन हो जाता है। दोस्तों आपको यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरह से चेक कर लेना है, आपने जो भी डाटा को फिल किया है वो पूरा डाटा एकदम सही है। अगर कोई भी डाटा गलत आता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एडिट का ऑप्शन आ रहा है, आपको सिंपली एडिट पे क्लिक करके आप जो भी डाटा को ठीक करना चाहते हैं उसको ठीक कर सकते हैं। अदरवाइज आपको लगता है डाटा मेरा बिल्कुल सही है तो क्या करना है, आपको सिंपली सबमिट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका कंप्लीट सक्सेसफुली रजिस्ट्रेशन हो चुका है। सबसे पहले आपको यहीं पे रेफरेंस नंबर आपको देखने को मिल जाता है। दोस्तों आपको इन्हें डाउनलोड करके रख लेना है या फिर इसे प्रिंट आउट करके रख लेना है। डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन आपको तीर पे क्लिक कर देना है, सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगी। दोस्तों आपको क्या करना है, इन्हें प्रिंट आउट निकालने के बाद आपने जो भी डॉक्यूमेंट को अपलोड किया था कोई भी आईडी प्रूफ के लिए, आप उस दो डॉक्यूमेंट को इस एड्रेस पर आपको पहुँचाना है, इस एड्रेस पर आपको लेके जानी है। वहाँ पर आपको ये वेरीफाई करेंगे, जैसे वेरीफाई हो जाती है तब आपका जो Birth Certificate का हार्ड कॉपी होती है वह आपके घर के एड्रेस पर 10 से 15 दिन के अंदर आपके एड्रेस पर आ जाती है। दोस्तों आपसे जो भी फीस ली जाएगी वो फीस बहुत कम होगी, आप वो फीस को पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों I hope किसी भी भाई को कोई भी दिक्कत आती है, कोई भी इशू आती है, आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। Thank you.